हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल GyanVeer 71 में। फ्रेंड्स, आज HP GK series की क्लास रहेगी 24, जो कि हेल्पफुल रहेगी आपके आने वाले HP TET medical, non medical, arts, Shastri, JBT के एग्ज़ाम्स के लिए। साथ ही में ये सीरीज़ हेल्पफुल रहेगी उन सभी एग्ज़ाम्स के लिए जिनमें भी HP GK पूछी जाती है। फ्रेंड्स, टेट से रिलेटेड आप और भी वीडियो जो हैं वो चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर के देख सकते हो। फ्रेंड्स, वीडियो की शुरुआत करते हैं क्वेश्चन नंबर 37 से। 2011 की जनगणना के अनुसार हिमाचल प्रदेश की अनुसूचित जाति की जनसंख्या का प्रतिशत है, तो आंसर रहेगा ऑप्शन डी 25.2%। फ्रेंड्स, याद रखना है कि अगर पूछा जाए 2011 की जनगणना के अनुसार हिमाचल प्रदेश की अनुसूचित जाति की जनसंख्या का प्रतिशत, तो वो रहेगा 25.2%। लेकिन अगर आपसे पूछा जाए 2011 की जनगणना के अनुसार हिमाचल प्रदेश की अनुसूचित जनजाति की जनसंख्या का प्रतिशत, तो वो रहेगा 5.71%। तो फ्रेंड्स, आपने क्वेश्चन जो है वो ढंग से पढ़ना है। अगर आपसे पूछा गया हो अनुसूचित जाति की जनसंख्या का प्रतिशत, तो वो रहेगा 25.2%। और अगर आपसे पूछा गया हो अनुसूचित जनजाति की जनसंख्या का प्रतिशत, प्रतिशत तो वो रहेगा 5.71%। अगला क्वेश्चन जो है वो रहेगा, हिमाचल प्रदेश के किस जिले में चुवाड़ी उपमंडल स्थित है? आंसर रहेगा ऑप्शन ए डिस्ट्रिक्ट चंबा में। साथ ही में याद रखिए भरमौर, चंबा, तीसा, पांगी, सलूणी, चुवाड़ी, डलहौजी ये सभी उपमंडल पड़ते हैं डिस्ट्रिक्ट चंबा में। अगला क्वेश्चन जो है वो रहेगा, किस मेले के लिए हिमाचल प्रदेश का सुजानपुर प्रसिद्ध है? आंसर रहेगा ऑप्शन बी होली मेला। और फ्रेंड्स, ये मनाया जाता है मार्च के महीने में। साथ ही में याद रखिए कसोता मेला, होली मेला, द्योरसिद्ध मेला और हमीर उत्सव ये सभी मनाए जाते हैं डिस्ट्रिक्ट हमीरपुर में। फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन जो है वो रहेगा, हिमाचल प्रदेश के किस जिले में भावा घाटी स्थित है? तो इस क्वेश्चन के लिए जो आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन डी डिस्ट्रिक्ट किन्नौर में। फ्रेंड्स, साथ ही में याद रखिए कि रूपा घाटी, हंगरंग घाटी, सांगला और बसपा घाटी ये सभी घाटियां पड़ती हैं डिस्ट्रिक्ट किन्नौर में।
फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन जो है वो रहेगा, हिमाचल प्रदेश के किस जिले में भृगु सरोवर स्थित है? हिमाचल प्रदेश के किस जिले में भृगु सरोवर या भृगु झील स्थित है? तो आंसर रहेगा ऑप्शन बी, डिस्ट्रिक्ट कुल्लू में। साथ ही में याद रखिए कि बरदोसर झील, भृगु, मंतलाई, सरवालसर, सिंगटू, दशहर, हंसा, सरिताल, नैनसर, द्योरी, डहनासर, ये सभी झीलें पड़ती है डिस्ट्रिक्ट कुल्लू में। फ्रेंड्स, एक बार फिर से सुन लीजिए। बरदोसर झील, भृगु झील, मंतलाई झील, सरवालसर झील, सिंगटू झील, दशहर झील, हंसा झील, सरिताल झील, नैनसर झील, द्योरी झील, डहनासर झील, ये सभी झीलें पड़ती है डिस्ट्रिक्ट कुल्लू में। अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। हिमाचल प्रदेश के किस जिले में हत्तू शिखर स्थित है? Hatu peak is located in which district of HP? Answer रहेगा ऑप्शन ए, डिस्ट्रिक्ट शिमला में। अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। वैद्य सूरत सिंह हिमाचल प्रदेश के किस जिले से संबंधित हैं? वैद्य सूरत सिंह हिमाचल प्रदेश के किस जिले से संबंधित हैं? आंसर रहेगा ऑप्शन ए, डिस्ट्रिक्ट सिरमौर से। अगला क्वेश्चन जो है वो रहेगा, हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय शिमला के पहले कुलपति कौन थे? आंसर रहेगा doctor Ramkaran Singh. Option A doctor R K Singh. Friends, याद रखना है, हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय शिमला की स्थापना हुई थी 1970 में, 1970 में। अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। 1997 में भारत में कौन से गांव को पहला हेरिटेज दर्जा दिया गया था? आंसर रहेगा ऑप्शन ए परागपुर। 1997 में भारत के कौन से गांव को पहला हेरिटेज दर्जा दिया गया था? आंसर रहेगा ऑप्शन ए परागपुर। अगला क्वेश्चन जो है वो रहेगा, आठवीं शताब्दी में किसने हिमाचल प्रदेश में बौद्ध धर्म का फैलाव किया? आंसर रहेगा ऑप्शन सी पद्म संभव जी ने।
अगला क्वेश्चन जो है वो रहेगा, कौन से सिख गुरु पांवटा साहिब गुरुद्वारा से जुड़े हुए हैं? कौन से सिख गुरु पांवटा साहिब गुरुद्वारा से जुड़े हुए हैं? आंसर रहेगा ऑप्शन डी, गुरु गोविंद सिंह जी। अगला क्वेश्चन जो है वो रहेगा, राजा संसार चंद टू किस भूतपूर्व रियासत के शासक थे? राजा संसार चंद टू किस भूतपूर्व रियासत के शासक थे? तो राजा संसार चंद टू किस भूतपूर्व रियासत के शासक थे? आंसर रहेगा ऑप्शन सी, डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा। अगला क्वेश्चन जो है वो रहेगा, Atal Bihari Vajpayee institute of mountaineering and allied sports Himachal Pradesh के किस स्थान पर स्थित है? तो इस क्वेश्चन के लिए जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा option C, Manali. Question number fifty जो है वो रहेगा, हिमाचल प्रदेश के जोगिंदर नगर में स्थित सानन इलेक्ट्रिसिटी परियोजना किसके द्वारा प्रबंधित है? आंसर रहेगा option C, Punjab state electricity board. Friends, HP TET के एग्जाम्स में लगभग 12 से 15 क्वेश्चन जो है वो एच पी जी के पूछे जाते हैं, तो आप समझ सकते हैं कि यह सीरीज़ कितनी हेल्पफुल रहेगी आपके आने वाले एच पी टेट के एग्जाम्स के लिए। आज के लिए आपका होमवर्क में क्वेश्चन रहेगा, सुकेती जीवाश्म पार्क कहाँ स्थित है? फ्रेंड्स, क्वेश्चन को फिर से सुन लीजिए, सुकेती जीवाश्म पार्क कहाँ स्थित है? इस क्वेश्चन के लिए जो आपके पास ऑप्शंस रहेंगे वो रहेंगे डिस्ट्रिक्ट सिरमौर में, या फिर डिस्ट्रिक्ट सोलन में, डिस्ट्रिक्ट बिलासपुर में, या फिर डिस्ट्रिक्ट किन्नौर में। फ्रेंड्स, इसका आंसर जो है आप कमेंट बॉक्स के माध्यम से जरूर बताएं। वीडियो कैसी लगी यह भी आप कमेंट बॉक्स के माध्यम से जरूर बताएं और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।